Suresh Chavhanke को गिरफ्तार करो, सोशल मीडिया पर उठी मांग। मेवात में हुई हिंसक घटनाओं के खिलाफ दोबारा हिंसा भड़काने का आरोप। मस्जिद नबवी की गुंबद को अपने नफरतिया एजेंडे में इस्तेमाल करने का आरोप। कतर के शेख का आया रिएक्शन। सोशल मीडिया पर सुदर्शन न्यूज के संपादक Suresh Chavhanke के खिलाफ गिरफ्तारी की मांग तेज हो रही है। कतर के शेख और प्रसिद्ध लेखक अब्दुल्ला इमादी ने भी इस पर रिएक्शन दिया है। Suresh Chavhanke के खिलाफ मेवात में एक बार फिर हिंसा भड़काने के लिए जनता को भड़काने का आरोप है। दरअसल Suresh Chavhanke ने मेवात पर एक टीवी शो किया जिसमें उन्होंने समुदाय विशेष के खिलाफ नफरत भरी बयानबाजी की है। Suresh Chavhanke पर मुसलमानों के धार्मिक स्थल मस्जिद नबवी का अपमान करने का आरोप लगा है। मेवात को लेकर उन्होंने एक पोस्टर जारी किया जिसका शीर्षक उन्होंने दिया है, क्या मेवात से है राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा, मेवात के हिंदुओं को बचाओ। इस पोस्ट के बाद सोशल मीडिया पर Suresh Chavhanke को लेकर लगातार गिरफ्तारी की मांग की जा रही है। आपको बताते हैं किसने क्या कहा। वसीउद्दीन सिद्दीकी नाम के ट्विटर अकाउंट से लिखा गया, Suresh Chavhanke ने 2021 में भी मुसलमानों की भावनाओं से खिलवाड़ किया था, 2023 में भी वही कर रहे हैं। आखिर इनको किसका संरक्षण प्राप्त है? नफरत फैलाकर ये हमारे मुल्क का माहौल खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। पुलिसिया कार्रवाई की सख्त जरूरत है। नरगिस बानो नाम के ट्विटर अकाउंट से लिखा गया, एक बार फिर Suresh Chavhanke द्वारा मुसलमानों के धार्मिक स्थल मस्जिद नबवी का अपमान किया गया। इस व्यक्ति को तुरंत गिरफ्तार करना चाहिए। वहीं एक और यूजर ने लिखा, नफरती कीड़े Suresh Chavhanke ने पैगंबर इस्लाम के रोजे गुंबदे खिजरा लगाकर हमारी भावना को आहत किया है। लेकिन जब भी कोई मुस्लिम मामला होता है तो दिल्ली पुलिस को शायद मोतियाबिंद हो जाता है, नहीं तो हनीमून होटल से भी इनकी भावना आहत हो जाती है। जाकिर अली त्यागी नाम के ट्विटर अकाउंट से लिखा गया, इस वक्त ट्विटर पर हैशटैग अरेस्ट Suresh Chavhanke ट्रेंड जरूर कर रहा है, पर सवाल है कि जहरीले व्यक्ति को गिरफ्तार कौन करेगा? क्या वो सरकार इसे गिरफ्तार करेगी जिसने इसे संरक्षण के साथ साथ सुरक्षा भी मुहैया कराई हुई है? क्या वो सरकार इसे गिरफ्तार कर सकती है जिसके लिए नफरत परोस रहा है, रथ यात्राएं निकाल रहा है? क्या वो पुलिस इसे गिरफ्तार कर सकती है जो खुद इसकी सुरक्षा में लगी हुई है? या वो लोग इसकी गिरफ्तारी की मांग कर सकते हैं जो खुद इसकी नफरत का शिकार होकर मुस्लिमों के प्रति नफरत फैलाने का काम कर रहे हैं? इसकी गिरफ्तारी की मांग वो ही कर सकता है जो देश के तमाम समाजों में अमन चैन चाहता है। वो ही सरकार इसे गिरफ्तार कर सकती है जिसने कभी नफरत को बढ़ावा ना दिया हो। ऐसी कौन सी सरकार है जो नफरत को बढ़ावा ना दे रही हो? रिजवान हैदर नाम के ट्विटर अकाउंट से लिखा गया, मुसलमानों की धार्मिक भावनाएं एक बार फिर से आहत की गई है। दंगाई सोच वाले Suresh Chavhanke ने मस्जिद नबवी की गुंबद को अपने नफरतिया एजेंडे में इस्तेमाल किया। टोपी बुरखा इस्तेमाल कर पूरे मेवात को राष्ट्रीय खतरा बताया। ज्यादा से ज्यादा लिखे। हंसराज मीणा नाम के यूजर लिखते हैं, ये व्यक्ति खुलेआम मुस्लिमों की धार्मिक और सांस्कृतिक पहचान के खिलाफ नफरत का जहर बोता है, लेकिन ना इसका खाता सस्पेंड होता है, ना इसका टीवी चैनल बंद होता है, ना ही इसकी गिरफ्तारी होती है। क्या Suresh Chavhanke कानून से ऊपर है?
दिनेश कुमार नाम के ट्विटर अकाउंट से लिखा गया। आप सब थोड़ा सा वक्त निकाल कर समाज में नफरत परोसने वाले इस शख्स के लिए लिखिए। इस शख्स के निशाने पर बस मुसलमान रहता है। आखिर इस शख्स पर कानूनी कार्रवाई कब होगी? इस शख्स की वजह से देश और विदेश में हमारे देश की छवि खराब हो रही है। कतर के शेख अब्दुल्ला इमादी ने गोदी मीडिया की पोल खोलते हुए ट्विटर पर कहा कि गोदी मीडिया भी अजीब है। एक इमाम भारत के मुसलमानों को लेकर चिंता व्यक्त कर रहा है तो उसे विवादित बयान बता दिया। वहीं दूसरी तरफ एक टीवी एंकर खुलेआम मुसलमानों के खिलाफ जहर उगल रहा है, उसमें उन्हें कोई आपत्ति नहीं है। आप इस पूरे मामले को कैसे देखते हैं? कमेंट में अपनी राय जरूर दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। बेल आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंच सके।